एक और बड़ी खबर आ रही है सरकार की तरफ से। कल देर शाम वित्त मंत्रालय की तरफ से एक मेमोरेंडम इशू किया गया और उसमें क्या कहा गया?
दोस्तों, मेरा नाम है मनोज और आप लोग बने हुए हैं अपने YouTube चैनल स्टडी पॉइंट की तरफ। तो जैसे आप लोगों ने छोटी सी एक क्लिप यहाँ पर देखी ही, तो मैं इस क्लिप को आगे भी जारी रखूँगा और आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ कि क्या है पूरा मामला। दोस्तों, मामला है युवाओं के लिए, यानी कि जॉब को लेकर, क्योंकि सभी युवा जो है ना आ, कोई ना कोई डिग्री करके एग्ज़ाम पास करने के बाद अपने घर पर ही बैठे हैं, तो ऐसे में उनको जॉब कैसे मिले। तो गाइज, इस पर हम लोग चर्चा करेंगे और पूरी न्यूज़ के बारे में मैं आपको बता सकता हूं यहाँ पे। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा थंबनेल में, देश में कोई भी नौकरी नहीं मिलेगी, यानी कि कोई सरकारी नौकरी पर पूरी तरह से पाबंदी लगा दी गई है। अब दोस्तों, पूरा नोटिफिकेशन मैं आपको दिखाऊंगा जो जारी हुआ था, और जो ये नोटिफिकेशन जारी हुआ था वो हुआ था चार सितंबर को। चार सितंबर 2020 को आपका ये नोटिफिकेशन जारी हुआ था। पूरी न्यूज़ देखने के लिए आप लोग बने रहिएगा वीडियो में लास्ट तक। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले देखिएगा, आप लोगों को मैं नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन कब जारी हुआ था। दोस्तों, ये हुआ था चार सितंबर को नोटिफिकेशन जारी किया गया था। अब दोस्तों, इस नोटिफिकेशन में अगर हम लोग इंग्लिश में पूरा नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। जो की पॉइंट है मैं उनको समझा देता हूँ गाइज पहले आपको, ठीक है। देखिएगा, आप लोग समझिएगा, यहाँ से समझ लेते हैं हम लोग प्यारे साथियों। देखिएगा, पहला आपका ये हो जाएगा, there will be a ban और creation of new post except with the approval of the department. दोस्तों, आप लोग अगर इसको पूरा पढ़ के देखेंगे तो आपका यहाँ पर ये निकल के आ रहा है कि अब जो है पूरी तरह से नई पोस्टों पर बैन लगा दिया गया है, यानी कि कोई भी नई वैकेंसी भारत के अंदर तो है नहीं, ठीक है। और दोस्तों, साथ ही साथ ये तो आपका छोटा सा की पॉइंट समझ सकते हैं आप लोग, इससे भी बड़ा मुद्दा ये होगा कि if any post have been created after one seven दो हज़ार बीस, यानी कि एक जुलाई के बाद अगर कोई एक पोस्ट भी उसके लिए आवेदन हुआ है तो उसको रिटर्न मांगा गया है, क्योंकि वो वैलिड नहीं होगा। दोस्तों, सिंपल वर्डों में मैं आपको पूरी न्यूज सुना देता हूँ, इसको सुनिएगा पूरी न्यूज को।
की सरकारी नौकरियों पर नए पद बनाने पर सरकार ने रोक लगा दी है। अब सरकार नए रोजगार, नई नौकरियां नहीं देगी।
और एक जुलाई तक जो आवेदन थे या आपने कोई आवेदन भरा सरकारी नौकरी के लिए, वो आवेदन भी अब वापस लिए जाएँगे। सरकार ने साफ कह दिया है कि हमारी माली हालत बहुत खस्ता है, अभी पैसे नहीं है तो नई जॉब्स क्रिएट नहीं की जाएँगी, नए।
प्यारे साथियों, ये तो सुनिए आप लोगों ने पूरी न्यूज़। और साथियों, मैं आप लोगों को बता दूँ, ये सरकारी ही नहीं, जो गैर सरकारी संस्थान हैं, जो आपकी बैंकें हैं, जो कार्य क्षेत्र हैं, जो उद्योग हैं, ये जो नियम रहेगा उन पर भी प्रभावी रहेगा। दोस्तों, अब आपको नई जॉब नहीं मिलने वाली हैं। तो दोस्तों, ये बहुत बड़ी खबर निकल कर आई थी और इस लेटर को आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। देखिएगा, आराम से पढ़ना हो आप लोगों को। देखिएगा, मैं आपको जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं यहाँ से, ठीक है। देखिएगा, मैं स्क्रीनशॉट लेने के लिए पूरा टाइम आपको दूंगा। यहाँ से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और दूसरा आपका की पॉइंट आपका ये रहा, देखिए ये आपका मेन है जहाँ से आपको स्क्रीनशॉट लेना है, ठीक है। तो ये थी आप लोगों के लिए बड़ी न्यूज़ और इस न्यूज़ को दोस्तों आप लोग सभी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों, इसके लिए आप लोगों को मांग उठानी पड़ेगी और हमारे साथ आप लोग बने रहेंगे और अपनी आवाज़ को अपना जरिया बनाइएगा और अपना कमेंट जो है ना वीडियो के नीचे लिखिएगा। उस कमेंट को हम लोग हाईलाइट करके एक वीडियो क्रिएट करेंगे जो कि आपकी मांग आगे तक जा सके। Thank you so much, bye bye, take care.